अब भोपाल से बड़ी खबर, जहाँ पर मध्य प्रदेश में Congress को बड़ा झटका लगा है। विदिशा Congress राकेश कटारे भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। पूर्व विधायक दिनेश अहिरवार भी bjp में शामिल हो गए हैं। दस से ज्यादा Congress कार्यकर्ताओं के साथ भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली है। प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने सदस्यता दिलाई है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहाँ पर पूर्व विधायक दिनेश अहिरवार भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं, तो वहीं विदिशा से राकेश कटारे ने bjp ज्वाइन कर ली है। प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने सदस्यता दिलाई है। तो एक के बाद एक Congress के जो पिलर हैं मध्य प्रदेश में वो लगातार गिरते जा रहे हैं और Congress के एक से एक कद्दावर नेता भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम रहे हैं। और ऐसे में विदिशा से पूर्व विधायक और Congress नेता राकेश कटारे, इसके अलावा पूर्व विधायक दिनेश अहिरवार ने bjp ज्वाइन कर ली है। Congress पार्टी से इनका मोहभंग हो गया। इसके अलावा 10 से ज्यादा Congress कार्यकर्ताओं ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा की मौजूदगी में सदस्यता उन्होंने ली। वीडी शर्मा ने उन्हें सदस्यता दिलाई है भारतीय जनता पार्टी की। भूपेंद्र सिंह और नरोत्तम मिश्रा भी मौजूद रहे। तो लोकसभा चुनाव से पहले एक के बाद एक झटका Congress पार्टी को लगता हुआ नजर आ रहा है। इससे पहले हमने देखा कि जबलपुर से महापौर ने भी भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की थी और Congress से इस्तीफा दिया था। एक के बाद एक जो नेता हैं Congress पार्टी के वो Congress छोड़कर भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं। विदिशा Congress के अध्यक्ष हैं राकेश कटारे, वो जुड़ वो आ गए हैं। इसके अलावा पूर्व विधायक दिनेश अहिरवार भी अब भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। नीलम हमारे साथ हमारी संवाददाता इस वक्त जुड़ गई हैं। नीलम, ये क्या हो रहा है मध्य प्रदेश में? एक के बाद एक Congress के पिलर गिरते जा रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा चला रहे हैं राहुल गांधी, इधर इनके नेता Congress छोड़ो यात्रा चला रहे हैं। bjp में दो बड़े नाम मध्य प्रदेश के आज जुड़ गए।
जी बिल्कुल, देखिए लोकसभा चुनाव से पहले Congress को झटके पे झटका लगा लग रहा है। bjp ने अपना जो मेगा ज्वाइनिंग अभियान शुरू किया है उसके तहत कई बड़े नाम जो है अब bjp में शामिल होते हुए हमें नजर आ रहे हैं। कुछ दिनों पहले ही हमने देखा था कि जबलपुर से महापौर जगत बहादुर अन्ना, जो कि Congress में जबलपुर के एक पिलर का काम कर रहे थे, उन्होंने bjp ज्वाइन की। इसके बाद Congress लीगल सेल के अध्यक्ष शशांक शेखर शामिल हुए थे और आज जो है Congress विदिशा के जिला अध्यक्ष राकेश कटारे, इसके अलावा जो टीकमगढ़ के पूर्व विधायक रहे हैं दिनेश अहिरवार और इसके साथ ही साथ कुछ और समर्थकों के साथ जो है इन सभी ने bjp ज्वाइन कर ली है। bjp लोकसभा चुनाव की पूरी तैयारियों में जुटी है और इसी के तहत मेगा ज्वाइनिंग अभियान चलाया जा रहा है। जब से ये मेगा ज्वाइनिंग अभियान शुरू हुआ है, हम लगातार देख रहे हैं कि Congress के कई बड़े नाम जो है bjp में शामिल होते जा रहे हैं। यानी कि कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश में ये नजर आ रहा है कि bjp मध्य प्रदेश को Congress मुक्त कराने की जो है जुगत में पूरी तरह से जुटी हुई है। और इस बार जो है कई ऐसे बड़े नाम हैं जो Congress के हैं, पर अब वो जो है bjp में धीरे धीरे शामिल होते जा रहे हैं। तो जाहिर तौर पर अब जब लोकसभा चुनाव में बेहद कम समय बचा है, अब माना जा रहा है कि अप्रैल मई में लोकसभा के चुनाव होंगे और ऐसे में bjp ने जो अपना टारगेट रखा है 68 परसेंट वोट के साथ ही साथ सभी उनतीस सीटों को जीतना, उसके लिए जो है Congress के उन नेताओं से भी लगातार संपर्क किया जा रहा है जो लोकसभा जीत में अहम भूमिका निभा सकते हैं या जीत में कहीं राह का रोड़ा ना बने, इसलिए ऐसे रोड़ों को भी जो है अपनी तरफ किया जा रहा है, अपने पाले में किया जा रहा है। और जाहिर तौर पर अब Congress के लिए चिंता का विषय जरूर होगा कि जिस तरह से एक से एक बड़े नाम अलग अलग क्षेत्रों से जो है bjp में शामिल होते जा रहे हैं, तो उन क्षेत्रों में Congress की अब क्या स्थिति रहेगी। महाकौशल से लगातार झटके मिले ही थे और अब जो है विदिशा से भी एक बड़ा झटका मिला है। और अब ये जरूर देखना होगा कि और ऐसे कौन-कौन से नेता हैं जिन पर bjp की नजर जो है बनी हुई है और मेगा ज्वाइनिंग अभियान जो कि 28 फरवरी तक चलना है उसमें और कौन से बड़े नाम जो है bjp में शामिल हो सकते हैं। जी
बिल्कुल, और ऐसे में और कौन कौन से नाम होंगे नीलम? देखिए, जगत बहादुर सिंह चले गए हैं, इसके अलावा दिनेश अहिरवार, राकेश कटारे, कई और भी नेताओं की फहरिस्त होगी। भारतीय जनता पार्टी के पास सूची होगी जिन जो Congress छोड़कर bjp में जाने वाले होंगे अभी, क्योंकि लोकसभा चुनाव में अभी थोड़ा वक्त भी है।
जी बिल्कुल, देखिए ये जो मेगा ज्वाइनिंग अभियान चलाया जा रहा है इसका मुख्य मकसद ही यही है कि Congress के ऐसे बड़े नेता या ऐसे बड़े दिग्गज जो bjp की जीत में कहीं ना कहीं राह का रोड़ा बन सकते हैं, उन्हें जो है अपने पाले में करने की पूरी कोशिशें की जा रही है। हालांकि Congress के नेता ये जरूर कह रहे हैं कि bjp जो है दबाव बना रही है, ब्लैकमेल कर रही है, इसलिए Congress के जो बड़े नेता हैं वो bjp में शामिल हो रहे हैं। वहीं ये शामिल होने वाले नेताओं का कहना है कि वह अब Congress में जो है उन्हें Congress की विचारधारा समझ नहीं आ रही है, वो प्रधानमंत्री मोदी की रीति नीति से काफी ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं, इसलिए bjp में शामिल हो रहे हैं। तो जाहिर तौर पर यहाँ पर जो है Congress को सोचने की जरूरत है कि जिस तरह से वो चुनाव की तैयारियों की बात करती आ रही है, क्या सिर्फ बात करना और कार्यकर्ताओं को जो है साधना मकसद है या फिर जो बड़े नेता हैं उनकी नाराजगी को दूर करना भी यहाँ पर जो है एक पहलू हो सकता है।
बिल्कुल, देखिए जगत बहादुर सिंह हो गए, शशांक शेखर हो गए, अब दिनेश अहिरवार का नाम सामने आ गया है, राकेश कटारे का नाम सामने आ रहा है। तो ऐसे में सवाल यह है नीलम कि Congress पार्टी के अंदर खाने में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, यानी कि राजेश कटारे, दिनेश अहिरवार और जो तमाम जो नाम जो Congress छोड़ रहे हैं वो कहीं ना कहीं सत्ता के अलावा संगठन की अगर बात की जाए तो संगठन में नाराजगी है, नेतृत्व तो उन्हें सही नहीं मिल पा रहा और इसके अलावा तमाम सारी चीजें हैं जो सामने आ रही हैं एक एक करके। जब मध्य प्रदेश में हार भी हो गई Congress पार्टी की, लगातार बैक टू बैक Congress हारती जा रही है, अच्छा परफॉर्मेंस नहीं हो पा रहा। इसके अलावा जो परिवारवाद जो बात कही जाती है Congress के अंदर कि परिवारवाद के चलते मौका नहीं मिल पा रहा है कई बार नेताओं को, ये भी वजह सामने आ रही है। और bjp संगठनिक पार्टी है, भारतीय जनता पार्टी में छोटे से छोटा कार्यकर्ता मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री बनने तक का मादा रखता है, किसी को भी भारतीय जनता पार्टी शीर्ष नेतृत्व तक पहुंचा देती है। ये भी एक वजह है कि bjp में आएंगे तो मौका मिलेगा और Congress में आएंगे तो सिर्फ परिवारवाद को ही बढ़ावा मिलता है और मौका अन्य कार्यकर्ताओं को या नेताओं को नहीं मिलता है।
जाहिर तौर पर देखिए, Congress के लगातार इस तरह के सवाल जो है हम सुनते आए हैं और कई तरह के उदाहरण भी हमने देखे हैं कि यहाँ पर जो है परिवारवाद काफ़ी ज़्यादा हावी रहा है। और ऐसे में bjp की अगर हम दूसरी तरफ देखें तो bjp में एक साधारण कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री तक का बनने का मौका मिल जाता है। जब सीएम mohan yadav को मुख्यमंत्री पद का जो है शपथ दिलाई गई थी तब भी यही कहा गया था कि एक, उन्होंने ही कहा था कि एक सामान्य कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री बनाने तक का जो सफ़र है वो bjp में होता है। और आप देखिए सीएम पहुँच चुके हैं और हम कोशिश करेंगे सीएम, माफ़ कीजिएगा सीएम नहीं है यहाँ पर, दरअसल आज bjp में एक बड़ा कार्यक्रम भी होना है तो थोड़ी देर में सीएम भी यहाँ पर पहुंचेंगे और भी कई नेता जो यहाँ पर कैलाश विजयवर्गीय पहुंचे हुए आप देख सकते हैं यहाँ पर। और लगातार जो है जिस तरह से ज्वाइनिंग अभियान चल रहा है, हम कोशिश करेंगे उनसे भी प्रतिक्रिया लेने की कि Congress में ऐसी क्या वजह रही है जो bjp में जो है नेता के शामिल होने का जो है दौर शुरू हो चुका है। और आप देख सकते हैं कि सीएम भी यहाँ पर पहुंच चुके हैं। bjp आज अपने लोकसभा प्रबंधन कार्यालय का उद्घाटन करने जा रही है ताकि लोकसभा चुनाव में किसी तरह की कमी ना हो। और आप देख सकते हैं कि सीएम भी पहुंचे हैं यहाँ पे, थोड़ी देर में जो है लोकसभा चुनाव प्रबंधन कार्यालय का यहाँ पे उद्घाटन भी होगा। हम प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया लेने की उनसे पूरी कोशिश करेंगे कि ऐसे क्या बड़ी वजह है कि बड़े-बड़े नेता जो है Congress के वो bjp में जो है आए दिन शामिल हो रहे हैं। जी
बिल्कुल नीलम, और देखिए मुख्यमंत्री भी पहुंच गए हैं। चलिए बहुत शुक्रिया आपका, आप नजर बनाए रखिए, अपडेट्स आपसे लेते रहेंगे। तो देखिए Congress छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में जो Congress जो नेता हैं वो लगातार शामिल होते जा रहे हैं और देखिए एक के बाद एक Congress के जो नेता हैं वो bjp में जा रहे हैं, Congress पार्टी छोड़ रहे हैं।